फटाक 30 सेकंड में खबर डाउनलोड कीजिए Tak App, लिंक डिस्क्रिप्शन में।
सरकारी स्कूल के टीचर पर जिस हरकत का आरोप लगा वो काफी हैरान करने वाला है। छात्राओं के साथ क्या कोई टीचर ऐसा कर सकता है? शर्मसार कर देने वाले ये आरोप लगे हैं और ये घटना निकलकर सामने आई है गुना से। जी हां, गुना के सरकारी मॉडल स्कूल के बायोलॉजी के टीचर पर छात्राओं ने जो आरोप लगाए हैं वो काफी गंभीर आरोप हैं। टीचर की हरकतों को लेकर जो आरोप लगाए गए हैं वो काफी गंभीर हैं। मामला जुड़ा हुआ है मॉडल स्कूल से, जहां पर जो बायोलॉजी के वरिष्ठ टीचर हैं डॉक्टर प्रदीप सोलंकी, उन पर आरोप लगा है छात्राओं से छेड़खानी करने का, अश्लीलता परोसने का। इतना ही नहीं, इनके साथ जो है छात्राओं के साथ जिस तरीके का व्यवहार किया गया, छात्राओं को मजबूर होना पड़ा लिखित शिकायत करने पर, क्योंकि छात्राओं ने यहां तक बताया शिकायत में कि ये जो आरोपी टीचर है ये लेबोरेटरी में छात्राओं को ले जाता था और जबरदस्ती पॉर्न वीडियो दिखाता था। इस पूरी घटना पर जो गुना के एसपी हैं वो बता रहे हैं किस तरीके से एक्शन लिया गया। सुनिए।
गुना जिले में एक महिलाओं के लिए एक नवाचार प्रारंभ किया गया है, FIR at home, FIR आपके घर। इस योजना के तहत अभी हाल ही में एक घटना घटित हुई थी विगत दिवस, जिसमें कि जिले के एक छात्रावास में बच्चियों के साथ, जो कि छोटी बच्चियां थीं जो वहाँ रह रही थीं, उनके साथ वहाँ पढ़ाने वाले शिक्षक द्वारा अश्लील हरकत और छेड़छाड़ की वारदात की गई थी। यह घटना होने पर संबंधित विभाग के शिक्षा विभाग के अधिकारियों द्वारा जांच अवश्य की गई, परंतु पुलिस को किसी प्रकार की कोई सूचना नहीं दी गई थी, न ही वार्डन द्वारा सूचित किया गया था। सोशल मीडिया के माध्यम से संज्ञान में आने पर तत्काल मेरे द्वारा महिला थाना प्रभारी और कैंट टीआई इनको भेजा गया। महिला थाना प्रभारी द्वारा ये हमारी जो विशेष योजना चली है FIR at home, FIR आपके घर, केवल महिलाओं के लिए अभी फ़िलहाल ये योजना प्रारंभ की है। इसमें लैपटॉप इत्यादि ले जाकर हॉस्टल में महिलाओं से बात की गई, वार्डन से बात की गई। यह तथ्य संज्ञान में आया कि वहाँ पढ़ाने वाला शिक्षक जो प्रदीप सोलंकी नाम का है, उसके द्वारा छेड़छाड़ एवं अश्लील हरकतें की जाती थी।
सुना आपने, गुना के एसपी बता रहे हैं कि एक्शन ले लिया गया है, एफआईआर दर्ज कर ली गई है, आरोपी शिक्षक को जेल भेज दिया गया है। अब आप जानेंगे कि कैसे पूरा मामला सामने आया। दरअसल जो छात्राएं थी उन्होंने पहले लिखित तौर पर शिकायत दी, स्कूल के स्तर पर टीचर को दी, फिर जो बाल कल्याण समिति है उसकी टीम जब पहुंची निरीक्षण करने के लिए यहां मॉडल स्कूल में, और छात्राओं की आप बीती जानी गई, पूछा गया एक एक छात्राओं से कि क्या उनके साथ हुआ, तो वो भी हैरान रह गई। उनको छात्राओं ने बताया किस तरीके से टीचर ने जो हरकत की है वो बेहद शर्मसार कर देने वाली है। फिलहाल पुलिस ने आरोपी टीचर को गिरफ्तार करके जेल भेज दिया है। गुना से आप तक ये खबर पहुंचाई हमारे संवाददाता विकास दीक्षित ने। आप देखते रहें MP Tak.